नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। आज के इस खास बुलेटिन में हम आपको बताने जा रहे हैं नॉर्थ ईस्ट की खबरों के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं मणिपुर हिंसा के बारे में। मणिपुर में जारी हिंसा को लेकर हालात बिगड़ते जा रहे हैं। इसी बीच बुधवार को यानी कि 14 जून को उपद्रवियों ने पश्चिम इम्फाल के लाम्फेल में स्थित मणिपुर के मंत्री नेमचा के घर पर आग लगा दी। अधिकारियों ने बताया कि जब बदमाशों ने मंत्री के सरकारी बंगले में आग लगाई तो नेमचा घर पर नहीं थे। आग की सूचना मिलते ही दमकल कर्मियों ने मौके पर पहुंचकर आग को काबू कर लिया। इसके अलावा लगातार झड़प हो रही है और अब नई हिंसा के दौरान नौ लोगों की मौत की भी खबर आ रही है। इसके अलावा विश्व हिंदू परिषद ने मणिपुर में शांति बहाल करने की अपील करते हुए बृहस्पतिवार को कहा कि राज्य में हिंसा के कारण समाज को काफी नुकसान हुआ है। विहिप ने एक ट्वीट में कहा कि मणिपुर में हिंसा के कारण समाज को काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है। ऐसे में विश्व हिंदू परिषद शांति की अपील करता है, राज्य में हिंसा तत्काल रुकनी चाहिए। अब आपको बताते हैं असम और मेघालय की सीमा विवाद को लेकर क्या सुर्खियां हैं। असम और मेघालय के क्षेत्रीय समितियों ने बुधवार को शिलोंग में बैठक कर दोनों राज्यों की विवादित अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सीमांकन को लेकर चर्चा की है। ये बैठक विवादित सीमा के पास मुकरोह गांव में हुई थी। हिंसा की छह महीने बाद हुई थी ये घटना। इस घटना में छह लोगों की मौत हो गई थी। अपने राज्य की समिति का नेतृत्व कर रहे मेघालय के उप मुख्यमंत्री एसधर ने कहा कि पिछले महीने दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों की मुलाकात के बाद क्षेत्रीय समितियों की यह पहली और संयुक्त बैठक थी। हमने जमीनी स्तर पर काम करना शुरू करने का फैसला कर लिया है। इसके अलावा अब हम आपको बताने जा रहे हैं मेघालय से जुड़ी एक और बड़ी खबर के बारे में जो सामने आई है। मेघालय के बाजारों में एकत्र की गई मछलियों की खेप में नमूनों की जांच में फॉर्लिन पाए गए हैं। एक दिन बाद जिस स्वास्थ्य अधिकारी ने फ्रोजन मछलियों में कवक और जीवाणु यानी कि फंगल तथा बैक्टीरिया संदूरक को शुक्रवार को लेकर उन्हें आगाह किया। अधिकारियों ने मछलियों की खेप के नमूने की जांच में फॉर्लिन पाए जाने के बाद बाहर से लाई गई मछलियों की बिक्री पर 15 दिन तक के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है।
इसके अलावा सीमा सुरक्षा बल के गारो हिल्स में जीरो लाइंस के पास भारतीय क्षेत्र में घूमते पाए गए बांग्लादेश के दो सशस्त्र सीमा रक्षकों के खिलाफ अनुकरणीयकरण कार्यवाही की मांग की गई है। बीएसएफ के अधिकारियों ने बृहस्पतिवार को यह जानकारी दी। बांग्लादेश सीमा रक्षक यानी कि बीजीबी के दो सुरक्षाकर्मी को बुधवार को एक गांव में घूमते हुए देखा गया था, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने उनका पीछा किया। इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। अब बात करते हैं मेघालय की राजनीति के बारे में। कांग्रेस विधायक रोनी वी लिंगदोह को बृहस्पतिवार को मेघालय विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष बनाया गया है। राज्य विधानसभा सचिवालय द्वारा जारी एक अधिसूचना के अनुसार एक अन्य कांग्रेस विधायक सालेंग एस संगमा को बृहस्पतिवार को विपक्ष के मुख्य सचेतक के रूप में मान्यता दी गई है। अब आपको बताते हैं असम की खबरों के बारे में। असम में लगभग 21,000 लोगों बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। बुधवार को एक बुलेटिन में ये जानकारी दी गई है। असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की दैनिक रिपोर्ट को अगर माने तो उसमें ये खुलासा किया गया है कि बाढ़ के चलते लगभग 20,900 से ज़्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी की एक महिला नेता की कथित तौर पर अज्ञात लोगों ने हत्या कर दी। ये घटना भी असम की है और शव को सोमवार को असम के गोलपांडा जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 17 पर फेंक दिया गया था। पुलिस ने जानकारी दी है। भाजपा की जिला इकाई की सचिव जोनाली नाथ का शव जिले के कृष्णाई पुलिस थाना इलाके में सतपाला में राष्ट्रीय मार्ग पर पाया गया था। पुलिस ने संदेह में जताया है कि महिला की हत्या की गई है और उसके बाद उसके शव को राजमार्ग पर फेंक दिया गया है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है और अस्पताल में पूरी जांच हो रही है कि आखिर मौत का कारण क्या था। अब आपको बताते हैं मिजोरम की अपडेट। मिजोरम में 31 करोड़ रुपए के मूल्य के मादक पदार्थ जब्त कर पांच लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। एक अधिकारी ने रविवार को यह जानकारी दी थी। उन्होंने बताया था कि गिरफ्तार तस्करों को म्यांमार का एक नागरिक भी शामिल है और असम के चार लोग इसमें शामिल हैं। मिजोरम अखबारी एवं नारकोटिक विभाग ने एक गुप्त सूचना पर कार्यवाही करते हुए बीते दो दिनों में आइजोल में दो स्थानों पर छापा मारा और 6.05 किलोग्राम मादक पदार्थ यानी कि हीरोइंस को जब्त किया है। इसके अलावा एक और खबर सामने आ रही है मिजोरम से जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वैज्ञानिकों ने मिजोरम में उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति का पता लगाया है। ये छिपकली मिजोरम में पाई गई है, इसके इसलिए इसका नाम राज्य के नाम पर मिजोरम पैराशूट गैरो रखा गया है। हालांकि नई प्रजातियों का एक नमूना 20 साल से अधिक समय पहले एकत्र किया गया था, लेकिन इसके रिश्तेदारों के बीच अंतर का अब मूल्यांकन किया गया है।
अब आपको बताते हैं त्रिपुरा की खबरों के बारे में। शहर में रहने वाले लोगों में त्रिपुरा के स्थानीय व्यंजनों को लोकप्रियता दिलाने के मकसद से वन भोजन उत्सव का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में लोग, खासकर युवा पहुँचे थे। ये स्टॉल लगाने वालों में 34 वर्षीय मेरी देव बर्बन भी शामिल हुई थी। तीन महिला उनकी सहायता करती हैं। वह वन विभाग की ओर से आयोजित उत्सव में शनिवार को त्रिपुरा व्यंजन को बेचने में व्यस्त थी। उन्होंने हेरिटेज पार्क में आयोजित एक दो दिवसीय भोजन उत्सव में लगभग कम से कम पच्चीस सौ रुपए की कमाई भी की थी। ये एक तरह से काफ़ी अच्छा और वहाँ पर जो इस तरह की जो फूड्स हैं उनको प्रमोशन करने का एक तरीका था। अब आपको ले चलते हैं अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के उप मुख्यमंत्री चौना मैन ने शुक्रवार को कहा कि स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा जनजातीय एकीकरण के प्रतीक थे और उन्होंने लाखों भारतीयों को प्रेरणा दी। नामसाई जिले में लेकांग सर्किल के कुमारी गांव में मुंडा के 123वें पुण्यतिथि समारोह शहीद दिवस में हिस्सा लेते हुए मैन ने कहा कि आदिवासी लोगों के अधिकारियों के लिए मुंडा के संघर्ष ने स्वतंत्रता संग्राम में एक बड़ा योगदान दिया था। ये थी इस हफ्ते की पूर्वोत्तर की बड़ी खबरें। इसके अलावा ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ।